Good morning and welcome back. आज हम पॉलिटिकल ज्योग्राफी का नया टॉपिक लेकर आपके सामने आए हैं, पॉलिटिक्स ऑफ फॉरेन एड। कैसे अंतर्राष्ट्रीय जो मदद दी जाती है, सहायता दी जाती है, उस पर किस प्रकार की पर्दे के पीछे राजनीति होती है, वो आज हम इस टॉपिक में जानेंगे। मैं doctor Sandeep Yadav, associate professor in geography, government college Bundi. विश्व में औपनिवेशिक काल में शोषण की राजनीति का जन्म हुआ, जिसके कारण वर्तमान में बदलती परिस्थितियों में विदेशी सहायता की राजनीति का जन्म हुआ। इस प्रकार की विदेशी सहायता के अंतर्गत शक्तिशाली राष्ट्रों अपने पड़ोसी राज्यों को आर्थिक एवं अन्य विभिन्न प्रकार की सहायता देकर उन राज्यों पर अपना राजनीतिक प्रभाव स्थापित करना होता है एवं अपनी शक्ति को बढ़ाने का प्रमुख उद्देश्य होता है। आज विश्व में कुछ राज्य ऐसे हैं जो पूरी तरह विकसित हैं, उनके आर्थिक संसाधन और तकनीकी साधन पर्याप्त हैं, और दूसरी ओर ऐसे राष्ट्र जो विदेशी सहयोग के आधार पर अपना विकास करना चाहते हैं। विकसित देश विकासशील देशों को उनके विकास के लिए आवश्यकता अनुसार सहायता प्रदान करते हैं। विश्व में तृतीय विश्व के ऐसे निर्धन देश सम्मिलित हैं जो प्राप्त विदेशी सहायता को पुनः वापस करने की स्थिति में नहीं होते हैं। ये हम जब तृतीय विश्व के समस्याएं और देशों के बारे में जब बात की थी, तब हमने ये चीज़ें जानी थी कि किस तरीके से एशिया, अफ्रीका के जो देश हैं वो इस तीसरे विश्व के अंदर आते हैं और उनकी आर्थिक स्थिति किस प्रकार से कमज़ोर है, क्योंकि वो ज़्यादातर औपनिवेशिक काल के अंदर कहीं ना कहीं शोषण का शिकार हुए हैं। विकासशील देश अपने विकास के लिए विकसित राष्ट्रों से आर्थिक, तकनीकी, वैज्ञानिक, सैनिक एवं सांस्कृतिक व शैक्षणिक सहायता की आशा करते हैं। ऐसी सहायता अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के माध्यम से विश्व के विकसित देशों द्वारा अपने प्रभाव क्षेत्र एवं वैचारिक समर्थन हेतु दी जाती है। विदेशी सहायता के क्या-क्या तथ्य हैं, पहले उसको जान लें हम, तो आपको ये क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से इन तथ्यों के आधार पर देशों का शोषण हो रहा है। दुनिया में प्रमुख Great Britain, France, America, Germany, Canada, Japan, पूर्व सोवियत संघ, चीन आदि विश्व के राष्ट्र हैं जो विश्व में आर्थिक सहायता प्रदान करते हैं। ये राष्ट्र विश्व के वो देश हैं जो विश्व में विकसित राष्ट्रों के सिरमौर हैं। इनका विश्व में कहीं ना कहीं उपनिवेश रहा है। पूर्व में इन राष्ट्रों ने उपनिवेशों के माध्यमों से इन राष्ट्रों के आर्थिक संसाधनों को खूब लूटा और वर्तमान उदारीकरण व्यवस्था में यही राष्ट्र अपनी वस्तुओं को यहाँ बेचने हेतु व्यवस्थाएं ऐसे बनाते हैं जिससे तीसरे विश्व के जितने भी देश हैं वो अपने आर्थिक विकास हेतु इन विकसित राष्ट्रों पर ही निर्भर हैं। विदेशी सहायता से संबंधित विभिन्न तथ्यों को समझने हेतु इन तथ्यों को विवेचना करनी आवश्यक हो जाती है।
पहला, विश्व बैंक या विश्व मुद्रा कोष। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ विभिन्न देशों के लघु उद्योगों में प्रवेश कर जाती हैं। इस हेतु उस देश में कभी कभी विश्व बैंक एवं विश्व मुद्रा कोष के माध्यम से लघु उद्योग की निवेश सीमा को बढ़ा देती हैं, जिससे छोटे छोटे उद्योगों में भी वह प्रवेश कर जाती हैं। विश्व के विकसित राष्ट्र भी इन बहुराष्ट्रीय कंपनियों को प्रोत्साहित करते हैं। वस्तुतः ये कंपनियाँ इन देशों की ही होती हैं, जैसे भारत जैसे देश में आज लघु उद्योग की सीमा तीन करोड़ रुपए के उद्योग हो गए हैं, जिससे ये कंपनियाँ प्रवेश आसानी से कर जाती हैं। आजकल विश्व बैंक एवं मुद्रा कोष भी विकसित राष्ट्रों के माध्यम से ही चलते हैं। साथ ही ये भी अपनी शर्तों पर धन स्वीकृत करते हैं, जबकि जिस किसी भी राष्ट्र को अपनी आर्थिक स्थिति मज़बूत करनी होती है, वह निश्चित ही अपनी शर्तों पर रुपए लेने की सोचते हैं। परंतु इन विश्व की संस्थाओं का दबाव भी इतना होता है कि कभी-कभी विकास की धारा ही बदल जाती है। बाजार विदेशी कंपनियों के लिए खोलने पड़ते हैं। विश्व आर्थिक व्यवस्था का बदलता स्वरूप भी विश्व बैंक व विश्व मुद्रा कोष का ही परिणाम है। विश्व व्यापार संगठन के माध्यम से अब नई शर्तों के कारण विश्व में बहुराष्ट्रीय कंपनियों का जाल फैलने लगा है। नई विश्व व्यापार व्यवस्था में नई पेटेंट व्यवस्था उभरी है, जो कि छोटे देशों के लिए घातक हो रही है। इस व्यवस्था के अनुसार जितने भी देश ऐसे हैं जहाँ नए नए अनुसंधान हो रहे हैं, वो उनको यहाँ ही पेटेंट कर लिए जाएँगे। अर्थात पेटेंट किया हुआ तरीका विश्व में किसी भी देश में उसी के अनुरूप नहीं बन सकेगा। यह विश्व व्यापार संगठन की शर्त है। वस्तुतः उदारीकरण के नाम से विश्व के विकसित राष्ट्र इस समय विश्व मुद्रा कोष व विश्व बैंक के माध्यम से छोटे छोटे देशों को अपना बाज़ार बना रहे हैं, जहाँ इन विकसित राष्ट्रों की वस्तुएँ बिक जाए और इन राष्ट्रों में विशेष कोई प्रगति नहीं हो सके। वस्तुतः विश्व में अब तकनीकी आविष्कार का हस्तांतरण बंद होने लगा है। उसकी जगह वे वस्तु बेचने लगे हैं, जिससे विकसित राष्ट्र विकसित होते जाएँगे और जो राष्ट्र विकसित नहीं है, वो अपनी समस्याओं से और भी ग्रसित हो जाएँगे। आज विश्व में विकसित राष्ट्रों के प्रभाव क्षेत्रों में विकास उन्मुख राष्ट्र व अर्ध विकसित राष्ट्र आते जा रहे हैं, जिससे इनकी स्थिति पुनः नव उपनिवेश की जैसी होने लगी है। दूसरा है विदेशी शस्त्र सहायता व नव भू राजनीति। विदेशी शस्त्र की सहायता भी विकसित राष्ट्रों द्वारा उन राष्ट्रों को दी जाती है, जिन राष्ट्रों के सहयोग के माध्यम से विकसित राष्ट्र और समृद्ध बने। उदाहरण के लिए, संयुक्त राज्य अमेरिका कुवैत को इराक के विरोध में शस्त्र सहायता इसलिए देता है कि वहाँ से उसको सस्ती दर पर पेट्रोलियम प्राप्त हो सके और अपने राष्ट्र का खनिज तेल भविष्य के लिए सुरक्षित रहे। साथ ही अपने शस्त्रों के लिए उसे बाज़ार उपलब्ध हो अथवा उसके शस्त्रों की बिक्री कहाँ से संभव हो सकेगी। ठीक ऐसा ही वो जब सोवियत रूस ने अफ़गानिस्तान पर कब्जा किया था, तब पाकिस्तान के मार्फत वो तालिबानों को अपने हथियार बेचता था, जिससे उसकी जो शस्त्र उद्योग है वो सुचारू रूप से चलता रहे। विश्व में अब विकसित राष्ट्र अपनी शक्ति का प्रदर्शन शस्त्रों के माध्यम से करने लगे हैं। उन्नीस सौ सड़सठ के युद्ध के समय पूर्ववर्ती सोवियत संघ द्वारा भारत को शस्त्रों की सहायता दी गई, परंतु उसका मूल भाव यह रहा कि भारत अमेरिका की शरण में नहीं चला जाए, क्योंकि उन्नीस सौ सड़सठ में सोवियत संघ और अमेरिका दोनों ही सुपर पावर जैसा व्यवहार विश्व के देशों के साथ करते थे। वस्तुतः इस प्रकार से विश्व के जितने भी आर्थिक या सामरिक सहायता उपलब्ध करवाने वाले देश हैं, वो अब सभी अपनी इन सहायताओं के माध्यम से अपनी नीतियों को ही घोषित करते हैं। तीसरा, बहुराष्ट्रीय कंपनियों के माध्यम से सहायता। विश्व के विकसित राष्ट्रों में प्रतिस्पर्धा विश्व बाजार को अधिकार में करने की है। इसी उद्देश्य को ध्यान में रखकर विश्व व्यापार संगठन के माध्यम से इन बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने विश्व के उन देशों में सहयोग की योजनाएँ बनाई हैं जहाँ उनको वृहद बाजार नजर आता है। विश्व में बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ जिन देशों में हैं उन देशों की आर्थिक संपन्नता ही करती हैं या उन देशों की अर्थव्यवस्था की सोच के अनुसार ही वे कंपनियाँ अपना कार्य करती हैं, जिससे विकास उन्मुख देश विकास की जगह आर्थिक दृष्टि से कमजोर होते हैं। जिस किसी भी राष्ट्र में जब बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ उत्पादन करना प्रारंभ करती हैं तो उस देश में कुटीर उद्योग, लघु उद्योगों के उत्पादन पर प्रभाव पड़ता है। भारत जैसे देश में आज छोटी चीजें जैसे टमाटर का जूस भी बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ बनाने लगी हैं, जिससे सामान्य छोटी-छोटी कंपनियों का बाजार समाप्त होने लगा है। विकसित राष्ट्रों की ये बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ मूल रूप में विकसित देशों की प्रतिनिधि ही हैं। इन कंपनियों ने विश्व में उन्हीं देशों में उद्योग लगाने की पहल की है जहाँ इन कंपनियों को हित सुरक्षित है। अतः यह मिथ्या है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश से विकास उन्मुख राष्ट्रों में प्रगति होगी, सत्य प्रतीत होता है। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ अपना प्रचार तंत्र मजबूत रखती हैं, जिससे उपभोक्ता इन कंपनियों का बाजार बनता जाता है। जिस देश में ये उद्योग स्थापित करती हैं वहाँ की अर्थव्यवस्था चौपट होने लगती है। कहीं कहीं पर तो ये कंपनियाँ विवादित भी रहती हैं। जो हम बात कर रहे थे कि ये कंपनियाँ विवादित भी रहती हैं, बीच में नेस्ले कंपनी की जो मैगी उत्पाद है उसके ऊपर काफ़ी बवाल मचा था भारत के अंदर कि इनके अंदर ये बीएस जो सोडियम मोनोग्लूकमेट है, उसकी मात्रा ये ज़्यादा है या लेड की मात्रा इसमें ज़्यादा है, इस तरीके का विवाद उसमें उत्पन्न हुआ था। चौथा, तकनीकी वैज्ञानिक सहायता और भू राजनीति। विश्व के विकसित देशों ने कभी कभी विकासोन्मुख राष्ट्रों के द्वारा किए समझौते भी तोड़ दिए हैं। इसके पीछे केवल विकसित राष्ट्रों की दबाव की राजनीति है। इस तथ्य को उदाहरण द्वारा समझा जा सकता है। भारत एवं रूस के मध्य रॉकेट तकनीकी विकास हेतु क्रायोजेनिक समझौता हुआ था। जब भारत को इस तकनीक की आवश्यकता हुई और रूस से ये मांग की तो रूस ने अमेरिका के दबाव के आगे भारत को तकनीक देने से मना कर दिया, जो केवल अमेरिका की दबाव की राजनीति का ही प्रभाव था। भारत जैसे राष्ट्र में तो तकनीक विकसित हो गई, परंतु यदि इस प्रकार का समझौता अर्ध विकसित राष्ट्रों के साथ होता है तो निश्चित ही तकनीक विकसित नहीं होती है। अमेरिका का या अन्य विकसित राष्ट्रों की नीतियों का पालन करना पड़ता। वर्तमान विश्व में आर्थिक उदारीकरण के कारण नई नई व्यापारिक व्यवस्थाएँ उभरने लगी हैं, जिससे विकसित देश तकनीक देने के माध्यम से अपनी वैचारिकताओं को विश्व के अन्य देशों पर थोपते हैं। पांचवा, उदार शर्तों पर विकसित राष्ट्रों द्वारा दिया जाने वाला ऋण। विश्व में प्रत्येक राष्ट्र अपनी अलग आर्थिक नीतियाँ रखता है, परंतु विश्व व्यापार व्यवस्था के कारण विश्व में व्यापार की नई नीतियाँ बनी हैं। इन नीतियों के अनुसार विश्व के विकसित राष्ट्र विकासोन्मुख देशों को जो आर्थिक सहायता देते हैं, वह आर्थिक सहायता लंबी अवधि की होती है। अतः ऋण लेने वाले देश को यद्यपि कम भार लगता है, परंतु इस ऋणग्रस्तता के कारण वह अपने यहाँ कोई भी नवीन विकास करने के लिए पुनः ऋण लेने के लिए बाध्य रहता है। इससे वह ऋण के जाल में फंसता ही जाता है। इस प्रकार की ऋणग्रस्तता से विश्व के बड़े बड़े राष्ट्र भी अपनी आर्थिक स्थिति खराब कर चुके हैं। इनमें ब्राज़ील, भारत जैसे देशों का नाम गिना जा सकता है। लंबी अवधि हेतु ऋण देने के पीछे मूल रूप में विकसित राष्ट्र अपनी आर्थिक नीति को ही विस्तृत करना चाहते हैं, न कि ऋण देने वाले राज्यों की अर्थव्यवस्था को। छठा है विदेशी राजनीतिक समर्थन और नव भू राजनीति। विश्व में प्रत्येक राष्ट्र अपने विचारों को राजनीतिक विचारधारा के माध्यम से प्रकट करता है। उन्नीस सौ इक्यानवे से पूर्व विश्व अप्रत्यक्ष रूप में दो विचारधाराओं में विभक्त था। एक पूंजीपति, जो कि अमेरिकी सोच थी, वहीं एक साम्यवादी, जो कि रूस या पूर्ववर्ती सोवियत संघ से संबद्ध थी। सोवियत संघ के विखंडन के पश्चात भी रूस आज भी विश्व में शक्तिशाली राष्ट्र है। विश्व के विकासोन्मुख राष्ट्रों में भारत विश्व की शक्ति संतुलन में महत्वपूर्ण राष्ट्र बन रहा है। इस हेतु।
संयुक्त राष्ट्र संघ में इसके समर्थन में आवाज़ उठाने वाला राष्ट्र निश्चित ही भारत की राजनीतिक विचारधारा से समर्थन रखता है। इस समय भारत संयुक्त राष्ट्र से वीटो पावर की मांग कर रहा है, क्योंकि यह राष्ट्र विश्व में संसाधनों, तकनीकी एवं अन्य मामलों में विश्व का महत्वपूर्ण राष्ट्र बन चुका है। इस हेतु भारत ने विश्व के विभिन्न देशों से संपर्क साधा है। साथ ही उल्लेखनीय है कि विश्व की विकसित शक्तियों में रूस ने भारत को खुलकर समर्थन किया है। यह स्पष्ट करना आवश्यक है कि रूस भी भारत में अपने राजनीतिक विचारों को सुरक्षित मानता है। इसी कारण उसने भारत का समर्थन किया है। विश्व में अनेक राष्ट्र इसी प्रकार राजनीतिक समर्थन के माध्यम से अपने विचारों को दूसरे देशों में प्रसारित करने का प्रयास करते हैं और राजनीतिक संबंध बनाते हैं, जिससे धीरे धीरे आर्थिक व व्यापारिक समझौतों के माध्यम से अपने विचारों को विश्व के अन्य देशों के ऊपर थोपा जा सके। सातवां, विदेशी आर्थिक सहायता। विश्व में नवीन व्यापारिक प्रतिमानों के अनुसार प्रत्येक विकसित राष्ट्र अपने व्यापार का प्रसार करना ही नहीं चाहता, अपितु अधिक से अधिक लाभ कमाकर अपने देश की आर्थिक स्थिति मजबूत करना चाहते हैं। विश्व के जितने भी विकसित राष्ट्र हैं, वो अभी अर्ध विकसित या विकास उन्मुख सभी राष्ट्रों को जिनसे व्यापारिक समझौता करते हैं, उसमें उदारीकरण बरतते हैं और उसके माध्यम से अपनी वस्तुओं को विकास उन्मुख देशों में बेचने का भरपूर फायदा उठाते हैं। विश्व व्यापार संगठन के नए नियमों के अनुसार पेटेंट संरक्षण किसी भी देश की सरकार द्वारा किया गया वह कानूनी अधिकार है जो किसी आविष्कार को दिया जाता है। उन्नीस सौ इक्यानवे से पूर्व यह व्यवस्था नहीं थी। जब विकसित देशों को विकासशील देशों के व्यापारिक व औद्योगिक उन्नति से खतरा होने लगता है तो उन्होंने डंकल प्रस्ताव विश्व के सामने रखा। इन प्रस्तावों में जो समझौते हैं, उनके अनुसार कोई भी विकसित राष्ट्र आर्थिक सहायता धन या रुपयों के आधार पर ही देता है, ना कि विशेष तकनीक। वस्तुतः जिससे विकासोन्मुख देशों में तकनीकी ज्ञान की जगह ऋण बढ़ने लगा है और विश्व में ये राष्ट्र हमेशा से ऋण जाल में फंसते नजर आने लगे हैं। जैसे मैक्सिको, ब्राजील जैसे बड़े राष्ट्र होते हुए भी ऋण जाल में इतने जकड़ चुके हैं कि उनका विश्व आर्थिक समुदाय में विशेष कोई योगदान नहीं रहा है, जो कि खनिजों के माध्यम से विश्व के प्रमुख देश हैं। ब्राजील जहां खनिजों की दृष्टि से लौह पूरक खनिजों की मात्रा बहुत अधिक है, वहीं मैक्सिको में पेट्रोल के अपार भंडार हैं।
विश्व में आर्थिक विकास के माध्यम से प्रत्येक राष्ट्र अपनी उन्नति का मार्ग विकसित करना चाहता है और उसी माध्यम से वह विश्व के राष्ट्रों से अपने समझौते बनाता है। विश्व में विकासोन्मुख राष्ट्र जो विकसित देशों से ऋण लेते हैं, वो अपनी शर्तों पर ऋण नहीं लेते, अपितु उनको विकसित राष्ट्रों की शर्तों को मानकर ऋण लेना पड़ता है, जिससे विकासोन्मुख देश अपनी आर्थिक नीतियाँ बनाते समय विकसित राष्ट्रों की शर्तों के अनुसार ही नीतियों का निर्धारण करते हैं। विश्व में विकसित राष्ट्र आर्थिक सहायता देते समय अपने यहाँ निर्मित वस्तुओं के बाजार हेतु विश्व के राष्ट्रों के साथ समझौता करते हैं, जिससे वो अपनी वस्तुओं को इन विकासोन्मुख देशों में बेचकर अधिक से अधिक मुनाफा कमाने का प्रयास करते हैं। साथ ही विश्व में जो वस्तुओं में प्रतिस्पर्धा है, इस हेतु दूसरे देशों की वस्तुओं को बाजार में आने से रोकते हैं। विश्व के विकसित राष्ट्रों के द्वारा आज अप्रत्यक्ष रूप में अपनी नीतियों को आर्थिक माध्यम से विकास उन्मुख राष्ट्रों पर थोपा जाता है। उदाहरण के लिए विश्व में ब्राज़ील लौह खनिज व लौह धातु पूरक खनिजों में समृद्ध राष्ट्र है, परंतु इस देश में यूएसए और कनाडा के द्वारा संसाधनों पर अप्रत्यक्ष रूप से अधिकार है। यूएसए और कनाडा ने लौह खनन व खरीद का ब्राज़ील से समझौता कर रखा है। ब्राज़ील की आर्थिक स्थिति इतनी खराब है कि उसे मजबूरन धन उधार लेना पड़ता है, जिससे उसके यहाँ विकास तो नहीं हो रहा, परंतु दिनों दिन आर्थिक समस्या बढ़ती जा रही। पाकिस्तान को संयुक्त राज्य अमेरिका अरबों रुपये आर्थिक सहायता देता है। साथ ही इस आर्थिक सहायता के साथ ही शस्त्र समझौते भी इससे करता है, जिससे उसके शस्त्र भी पाकिस्तान खरीदता है और आर्थिक बोझ से भी परेशान है। आठवां, राजनीतिक समस्याओं के समाधान हेतु दी गई सहायता। विश्व में प्रत्येक देश अप्रत्यक्ष रूप में अपने राजनीतिक वर्चस्व को बनाना रखना चाहते हैं। उसमें विकसित राष्ट्र तो निश्चित ही बढ़ चढ़कर अपने प्रभाव क्षेत्रों का उपयोग करते हैं। विश्व के विकसित राष्ट्र जो अपने प्रभाव क्षेत्रों में विस्तार करने हेतु राजनीतिक सहारा लेते हैं तो विकास उन्मुख राष्ट्रों की राजनीतिक समस्याओं से बहुत अधिक रुचि रखते हैं। मध्यस्थता करने हेतु हर समय तत्पर रहते हैं। वस्तुतः वे राजनीतिक समाधान करने हेतु कभी कभी शस्त्र सहायता भी करते हैं, जिससे शक्ति संतुलन बराबर होने पर राज्यों के मध्य राजनीतिक समाधान निकलने लगते हैं। जैसे भारत व पाकिस्तान के माध्यम से राजनीतिक समाधान हेतु अमेरिका पाकिस्तान में सक्रिय है। दूसरा, यहाँ पश्चिमी पाकिस्तान व पूर्वी पाकिस्तान का उदाहरण देना तर्कसंगत होगा। यहाँ भारत ने अपने राजनीतिक प्रभाव का प्रयोग करते हुए पश्चिमी पाकिस्तान से पूर्वी पाकिस्तान को सामरिक सहायता देते हुए अलग करवा दिया। तीसरा, इसी प्रकार दूसरे विश्व युद्ध के समय अमेरिका ने व इंग्लैंड ने इसराइल देश को अपने जन्म स्थान पर बसने हेतु राजनीतिक प्रभाव का इस्तेमाल किया।
उपनिवेशों की समाप्ति के समय विभिन्न राजनीतिक शक्तियों ने अपने प्रभावों का प्रयोग किया, जो आज भी अप्रत्यक्ष रूप में देखने को मिलता है। अर्थात इंग्लैंड का राजनीतिक दबदबा आज भी भारत सरकार पर रहता है। कुवैत इराक के बीच होने वाली लड़ाई के मध्य अमेरिका के राजनीतिक प्रभाव की भूमिका ही अप्रत्यक्ष रूप में वह कुवैत को संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा अपने प्रभाव द्वारा ही सहायता उपलब्ध करवा रहा था। इसमें इंग्लैंड भी उसका सहयोग करता था। इस प्रकार से विश्व के अधिकांश विकसित राष्ट्र अपने राजनीतिक कौशल को विदेशों की राजनीतिक समस्याएँ सुलझाने में प्रयोग करते हैं, जिससे अप्रत्यक्ष रूप में उनके प्रभाव का ही विस्तार है। इसी प्रभाव के विस्तार के माध्यम से ये विकसित राष्ट्र अपनी नीतियों को थोपते रहते हैं। इसे ही नवीन भू राजनीतिक प्रभाव के रूप में समझा जा सकता है। जनसंख्या नियंत्रण और नियोजन। विश्व में विकास उन्मुख देशों की सबसे बड़ी कोई समस्या है तो वह जनसंख्या नियंत्रण की। प्रत्येक राज्य नियंत्रण के उपाय करता है, परंतु जनसंख्या नियोजन के नाम से विश्व बैंक एवं विकसित राष्ट्र कुछ आर्थिक सहायता देते हैं, परंतु उनका उद्देश्य मूल रूप में अपनी व्यापारिक वस्तुओं को इन जनसंख्या बहुल देशों में खपाना होता है। अतः ये राष्ट्र विकास उन्मुख राष्ट्रों को सहायता देते रहते हैं, जिससे जनसंख्या नियंत्रण हेतु सद्भावना स्वरूप विकास उन्मुख देश कुछ कह सकें। विश्व बैंक पर अप्रत्यक्ष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका और विभिन्न विकसित राष्ट्रों का ही अधिकार है। विश्व बैंक भी जनसंख्या नियंत्रण के उपाय सुझाता है। वस्तुतः आधुनिक आर्थिक सोच के कारण ही जनसंख्या बाजार के रूप में देखी जाने लगी है। विश्व के विकसित राष्ट्र विश्व बैंक के माध्यम से या विश्व व्यापार संगठन की शर्तों के माध्यम से इन जनसंख्या बहुल देशों में पूंजी निवेश कर रहे हैं, क्योंकि ये देश इन विकासोन्मुख देशों की जनसंख्या को केवल बाजार ही समझते हैं, इनकी समस्याओं को नहीं समझते हैं। अतः अपने व्यापार को बढ़ाने हेतु ही कुछ आंशिक सहायता जनसंख्या नियंत्रण एवं नियोजन हेतु भी ये देते हैं, परंतु मूल रूप से उनका जो लक्ष्य है वो व्यापार में वृद्धि ही रहता है। चीन, भारत, इंडोनेशिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान आदि देश ही नहीं, संपूर्ण दक्षिणी पूर्वी एशिया सघन जनसंख्या रखता है। अतः सभी विकसित राष्ट्रों की नज़र इस दक्षिण पूर्वी एशिया के बाजार पर टिकी रहती है। अतः जो भी राष्ट्र वस्तुतः जनसंख्या नियोजन के लिए ही सहायता प्रदान करता है, वह अपने बाजार भी विकसित राष्ट्रों के लिए प्रस्तुत करता है। स्मरणीय है, तत्कालीन गुजराल सरकार के वित्त मंत्री के उस कथन को उद्धत करना अतिशयोक्तिपूर्ण नहीं होगा। इंग्लैंड में चिदम्बरम ने, जो कि भारत के वित्त मंत्री थे, ने कहा कि हमारे देश में आप उद्योग लगाइए, हमारे पास विश्व का बहुत बड़ा बाजार है। यहाँ बाजार से तात्पर्य जनसंख्या से ही है। अतः यहाँ यह स्पष्ट करना आवश्यक लगता है कि नई उदारीकरण योजना भी विकसित राष्ट्रों के व्यापार को बढ़ाने वाली है। वहीं इन नीतियों के कारण ही विकास उन्मुख देशों ने अपने देश के बाजारों को विकसित देशों के लिए खोला है। आप देखें, चीन का हर चीज़ हर त्यौहार पे भारत के अंदर सामान आ जाता है, क्योंकि चीन को भारत एक बाजार के रूप में दिख रहा है कि वो अपनी चीज़ों को, चाहे वो उनका निर्माण सामग्री चाहे कितनी ही घटिया क्यों ना हो, उसको वो भारत में आराम से खपा सके, क्योंकि भारत के अंदर सस्ती चीज़ों की एक बड़ी मांग रहती है। इसलिए चीन छोटी से छोटी राखी हो, चाहे पतंगे हो, चाहे मांझा हो, या दिवाली के लाइटों की लड़ियाँ हैं, मूर्तियाँ हों, बच्चों के खिलौनों से लेकर सब चीज़ें चीन से सस्ती उस पर आ जाती हैं भारत के अंदर, क्योंकि बाज़ार उसको दिख रहा है। तो मुनाफा जो है वो सीधा चीन की कंपनियों को मिलता है और इस प्रकार से चीन की जो कंपनियाँ हैं वो चीन की सरकार को मजबूती प्रदान कर रही हैं। तो आज हमने इस व्याख्यान के माध्यम से जाना कि किस प्रकार से जो विदेशी सहायता दी जाती है उसमें उसके पीछे की राजनीति क्या होती है, उसका उद्देश्य क्या होता है और वो किस तरीके से विकास उन्मुख देशों का शोषण करती हैं विकास विकसित देश, वो सब चीज़ें हमने वो पहलू या तथ्य इसके अंदर हमने अध्ययन किया। आज का ये टॉपिक हमारा पूर्ण होता है। हम नए टॉपिक के साथ आपके पास शीघ्र वापस लौटेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।